अगर आप लोगों में से कोई भी अपना user ID भूल चुके हैं तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा ट्रिक बताएंगे जिसकी मदद से आप आसानी से अपना user ID फिर से पता कर सकते हैं। जी हाँ, तो बिल्कुल हम जानेंगे विस्तार से, तो देखते रहिए वीडियो को एंड तक। तो उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है। सबसे पहले तो हमारे इस वीडियो को लाइक करना है और लाइक करने के बाद आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको लिख करके सर्च करना है Ashwin dot B I H dot N I C dot in, ठीक है। इसको आप लिख करके सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का वेबसाइट आ जाएगा। हम आपको इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, आप वहां पर क्लिक करके भी इस वेबसाइट तक पहुंच सकते हैं, ठीक है। अब आपको यहां पर आने के बाद इस थ्री लाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा रिपोर्ट का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप आशा पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा आशा के दावा प्रपत्र की स्थिति, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप फाइनेंशियल ईयर पे क्लिक करेंगे और 2020-21 सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे मंथ पे क्लिक करेंगे एंड फरवरी आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप डिस्ट्रिक्ट पे सॉरी यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। वेट करने के बाद आपको जो है अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है इस पर क्लिक करके। तो चलिए हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद अब आपको करना क्या है, यहाँ पे ब्लॉक पे क्लिक करना है। अब आपको अपना ब्लॉक सेलेक्ट करना है, आपका जो भी ब्लॉक है। तो चलिए हम क्लिक करेंगे यहाँ पे और अपना ब्लॉक सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद अब आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा, ठीक है। तो चलिए हम इस पर क्लिक करेंगे। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे नीचे, तो यहाँ पर आपको जो है अपना एचएससी सेंटर सेलेक्ट करना है कि आपका जो सब सेंटर एचएससी सब सेंटर है एचएससी, उस सेंटर को आप क्लिक कर लीजिए, ठीक है। यानी कि उप स्वास्थ्य केंद्र आपको सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप उप स्वास्थ्य केंद्र सेलेक्ट करेंगे तो उस जो है उप स्वास्थ्य केंद्र में जितना भी आशा होगा सारा आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसमें आपका नाम भी लिखा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए आपका नाम कहाँ पे है, जहाँ भी आपका नाम होगा वहीं पे आपका user ID नीचे लिखा होगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका नाम जहाँ भी है आप अपना user ID इसी तरह से पता कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आप ये भी देख सकते हैं कि आपका कितना काम वेरीफाई हुआ है, ठीक है, और कितना अभी पेंडिंग में लटका हुआ है, ये भी आप यहाँ पर आसानी से चेक कर पाएंगे, और कितना रिजेक्ट हुआ ये भी आप चेक कर पाएंगे। तो बिल्कुल वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ जो है इस वीडियो को शेयर करिए। धन्यवाद।